Hello friends, welcome back to gharpeseekho। तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, तंदुरुस्त होंगे और मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स, आज बना रहे हैं stuffed capcicum. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैंने प्याज को आ, काट लिया है और ये आलू को बॉईल कर लिया है। कैप्सिकम को दो भाग में काट लिया है फ्रेंड्स मैंने, इसके सारे बीज निकाल दिए हैं और टमाटर को भी मैंने कट कर लिया है और आलू को बॉईल करके आपको लेना है। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, आलू को मसाला बनाएंगे। तो उसके लिए आलू को छील के हमें निकाल लेना है। मसाला बनाने के लिए मैंने तेल कढ़ाई पर डाल दिया है और जीरा और मैंने सौंफ डाल दिया है। जैसे ही तड़के गए फिर हम इसमें डालेंगे खड़ी प्याज। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने थोड़ी सी प्याज को ग्रेवी टाइप का बनाने के लिए बचा लिया है और थ्री फोर्थ प्याज को मसाले में ही डाल दिया है। तो जैसे ही प्याज हमारी थोड़ा सा अच्छे से भुन जाएगी, पिंकिश ब्राउन टाइप की हो जाएगी, तो ये देखिए ये प्याज को हमें अच्छे से भून लेना है। और फ्रेंड्स हाँ, यदि वीडियो पसंद आए तो please like share and subscribe. और यदि हमारे चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब के साथ साथ बेल बटन को भी ऑन कर दें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं इसमें डाल रही हूँ धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर। रेड चिली मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि ऑलरेडी कैप्सिकम थोड़ा सा कस, कसेला टेस्ट करता है, तो बच्चों लोग को मिर्ची मिर्ची ज़्यादा ना लगे। और मैं थोड़े से टमाटर डाल दिए हैं इसमें मसाले के लिए, इसी के अंदर में भी अच्छा सा टेस्ट आएगा, फ्लेवर अच्छा आएगा। और इसके साथ ही आ, जैसे ही टमाटर भुन जाएंगे फिर हम इसमें डाल देंगे आ, आलू और नमक स्वादानुसार। तो ये अब आलू को हमने डाल दिया अच्छे से और आलू के मसाले को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है फ्रेंड्स, जिससे कि जब हम अंदर कैप्सिकम खाते हैं ना तो उसका टेस्ट अच्छा है। तो ये देखिए मैंने पूरा मसाले को अच्छे से मिक्स कर दिया है। और इसके बाद फिर अब हम इसको कैप्सिकम में स्टफ्ड कर देंगे इस मसाले को, हल्का सा ठंडा होने के बाद। जितना आप इसको मतलब इतना ठंडा करना है कि आपके हाथ में गर्म ना लगे। तो ये देखिए मैं सारे ही कैप्सिकम में इसको भर दे रही हूँ। अच्छे से दबा दबा के मसाला भर दीजिए जिससे कि बच्चे लोग आसानी से खा लें। तो ये देखिए आप ये चोखा को भी बच्चों को दे सकते हैं, यदि बच जाता है तो रोटी वगैरह में खाने में अच्छा लगता है ये आलू की सूखी सब्जी। तो ये दो प्रकार की सब्जी आपकी तैयार हो जाएंगी। तो जो कैप्सिकम फ्रेंड्स मेरा टूट गया है एक, आ, तो उसका मैं इस्तेमाल करूँगी, ग्रेवी में ही डाल दूँगी काट के। तो ये मेरे सारे कैप्सिकम भर चुके हैं। और अब मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया है, हल्का सा जीरा डाल दिया है फिर से कढ़ाई में, उसी कढ़ाई का इस्तेमाल कर रही हूँ जिसे मसाला तैयार किया था। जो बची हुई प्याज है उसको भी डाल दिया है और उसको भी थोड़ा सा पिंकिश ब्राउन होने तक भून देंगे। ज़्यादा नहीं पक भूनना है क्योंकि हमें सिर्फ सौटे करना है इसको।
और उसके बाद में मैं इसमें टमाटर डाल दूँगी कटे हुए और जो कैप्सिकम टूट गया था उसको भी डाल दिया है। तो यदि आपका कैप्सिकम काटते समय टूट जाता है तो परेशान मत हो, उसको ऐसे ही डाल दें। उसके बाद में फिर हम इसमें जो हमने ये स्टफ़ करके कैप्सिकम रखे हुए हैं, थोड़ा सा मसाला ऐड कर दिया है, हल्दी, धनिया, जो टमाटर प्याज के लिए काफ़ी हो, थोड़ा सा नमक। और उसके बाद में हम इसमें जो ये कैप्सिकम हमने स्टफ़ करके बनाए हुए हैं ना, वो भी हम इसमें रख देंगे एक एक करके। तो सारे ही बड़े अच्छे से आप रख दीजिए। और थोड़ा सा जो कैप्सिकम है, पहले हम इसको हल्का सा तेल में ही भूनेंगे। मतलब हमें कैप्सिकम नीचे से हमारे जलने भी नहीं चाहिए और भुनने भी अच्छे से चाहिए। तो ये देखिए, हमें इसको पहले ढक के पका लेना है, क्योंकि कुछ चीज़ें ना, जैसे कि कैप्सिकम वगैरह जल्दी पक जाता है, हल्का सा स्टीम आने से ही पक जाएगा। थोड़ा पहले तेल में इसको कर देंगे और बाद में हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे जितना ज़रूरत होगा, क्योंकि हम इसमें फिर ढक देंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल दिया है और इसको ढकने से स्टीम में कैप्सिकम पक जाएगा। तो ये देखिए हमारे कैप्सिकम पक, अब हम इसमें थोड़ा चाट मसाला डाल रहे हैं फ्रेंड्स, स्प्रिंकल करेंगे ऊपर से, खाने में अच्छा लगेगा। तो चाट मसाला डाल दिया है और उसके साथ ही मैं डाल दूँगी इसमें कटी हुई धनिया की पत्ती, वो भी बड़ी अच्छी लगती है, डेकोरेटेड लगती है, सुंदर लगती है खाने में और हेल्दी भी होती है। तो चलिए हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। बस आपको इसको अच्छे से पका लेना है फ्रेंड्स। यदि अच्छे से पक जाता है कैप्सिकम ना, तो खाने में उतना ही टेस्टी लगेगा। तो ये देखिए पक गया, मैंने आपको दिखा दिया है। अब हम सारे कैप्सिकम को नहीं तोड़ेंगे काट काट के, एक को टेस्ट कर लिया है। तो चलिए अब हम अपनी डिनर थाली तैयार करते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए, ये मैंने इसमें, आप चाहें तो बाउल में भी निकाल सकते हैं या फिर आप उसी कढ़ाई में भी रख सकते हैं, देखने में ही बहुत अच्छा लग रहा है। और अब हमारी रोटियां सिक के तैयार हो रही हैं। तो इस तरीके से आप पूरा शाही डिनर लाइट कम तेल में अच्छा खाना बना सकते हैं। तो मैंने रोटियां को सेक लिया है। तो देखिए मेरा चोखा भी हो गया एक तरीके से, आलू की सब्ज़ी सूखी वाली, और ये मेरे कैप्सिकम बन चुके हैं। और मूंग की प्लेन दाल गर्मियों में अच्छी लगती है खाने में और हेल्दी भी होती है। तो दाल है और ये बिना तेल वाला अचार आज रखा है फ्रेंड्स डिनर थाली में, क्योंकि इसमें कैप्सिकम में थोड़ा सा तेल डल चुका है एक्स्ट्रा, दो बार डाला था, इसलिए बिना तेल वाला अचार आज डिनर के लिए निकाला है, सूखा अचार जो बोलते हैं। और ये हमारी सलाद लग चुकी है, नमक लगा दिया है और इसके साथ ही हमारा दाल भी आ गई है और साथ में राइस भी है, राइस बाद में सर्व कर देंगे। और आप मीठा में मैंने आइसक्रीम दी थी।